Series of Laplace transform के इलेवेंथ वीडियो में आपका स्वागत है। मैं इस वीडियो में Laplace transform of derivative और Laplace transform ऑफ इंटीग्रल से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन बताऊंगा। इस वीडियो के पहले मैं Laplace transform पर टेन वीडियोज अपलोड कर चुका हूं, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से उसको देख सकते हैं या ऊपर आ रहे आई बटन को भी प्रेस करके Laplace transform के प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। तो हाई स्टूडेंट्स, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ma classes, मैं हूं सुनील कुमार। इस चैनल पर मैं हायर मैथमेटिक्स का ही वीडियो लेकर के आता हूं। आप यदि इस चैनल में पहली बार आए हैं या इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आप तक पहुँचते रहे। यदि वीडियो पसंद आता है तो आप ज़रूर लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करेंगे और कमेंट करके अपना फीडबैक अवश्य देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो इस वीडियो में हम लोग सबसे पहले देखते हैं ये क्वेश्चन। क्वेश्चन है कि using Laplace transform of one equal to one by p find the Laplace transform of the function one by five sine pi t. यहाँ पर वन का Laplace transform दिया हुआ है और one by five sine pi t का Laplace transform निकालना इसी का यूज करके। ऐसे तो डायरेक्ट इसका फॉर्मूला से भी निकाल सकते हैं, लेकिन जब क्वेश्चन में लिख दिया कि इसी का यूज करके निकालना है तो कैसे हम लोग बनाते हैं, चलिए देखते हैं इसको। मैं यहाँ पर Laplace transform ऑफ इंटीग्रल का यूज करूँगा। सबसे पहले जिस फंक्शन का निकालना है उसको हम लोग सपोज कर लेते हैं एफ ऑफ टी, कांस्टेंट को छोड़ देते हैं और सिर्फ फंक्शन को हम लोग लिखते हैं साइन पाई टी को, और उसको हम लोग एफ ऑफ टी मान लेते हैं। अब इसका इंटीग्रल निकाल लेते हैं zero to t f of t d t. यहाँ पर कैपिटल टी और कैपिटल टी, यहाँ पर डी कैपिटल टी लिख रहे हैं। तो इसका इंटीग्रल अब कैसे निकालेंगे, सबसे पहले एफ ऑफ टी फंक्शन का वैल्यू क्या हो जाएगा, यहाँ स्मॉल टी के जगह कैपिटल टी पुट करना है तो ये हो जाएगा साइन पाई कैपिटल टी। और इसका इंटीग्रल की अगर बात करें तो साइन का इंटीग्रल होता है माइनस, माइनस को हम लोग बाहर कर देते हैं, minus cos pi t divided by pi, और लिमिट है zero to t, minus constant होगा इसलिए बाहर कर सकते हैं, पाई को भी बाहर कर देते हैं तो माइनस वन बाय पाई। अब अपर लिमिट पुट करते हैं तो यहाँ आ जाएगा ये कॉस पाई इंटू टी, और जीरो पुट करने पर कॉस जीरो का वैल्यू होता है वन। तो ये अब अंदर भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं, minus one by pi cos pi t और ये minus minus plus one divided by pi. इसको हम लोग नंबर यहाँ पर वन कर रहे हैं, इसको हम लोग नंबर कर देते हैं टू। अब देखिए by Laplace transform of integral, Laplace transform of integral एक फॉर्मूला है जो मैं पहले वाले वीडियो में बता चुका हूँ। Laplace transform of integral of a function या of a function f t we have, इस फंक्शन के इंटीग्रल का जो Laplace transform निकालने का फॉर्मूला होता है क्या होता है, Laplace transform of integral from zero to t f of capital T d t equal to one by p into Laplace transform of f of t, ये फॉर्मूला है।
इसी फॉर्मूला का यूज करते हैं। तो इसका इंटीग्रल तो हम लोग निकाल के रखे हुए हैं, यहाँ पर है, तो इसका इंटीग्रल पुट कर पुट कर देते हैं। और एफ ऑफ टी का भी वैल्यू हम लोग निकाल के रखे हुए हैं, एफ ऑफ टी का वैल्यू साइन पाई टी है, ये तो हम लोग सपोज किए हैं, तो ये भी वैल्यू पुट कर देते हैं। तो चलिए देखिए यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ क्या हो जाएगा Laplace transform ऑफ इंटीग्रल का वैल्यू। अगर इंटीग्रल की बात करें तो इंटीग्रल ये आया हुआ है minus one by pi cos pi t और प्लस वन बाई पाई, और इधर है one by p into Laplace transform of f of t. F of t का वैल्यू क्या है, साइन पाई टी है, साइन पाई और टी, इसको हम लोग पुट कर दिए। अब देखिए लीनियरिटी प्रॉपर्टी अप्लाई करते हैं, माइनस वन बाय पाई को मैं बाहर कर देता हूँ, Laplace transform of cos pi t, और यहाँ पर वन बाय पाई बाहर हो जाएगा, Laplace transform of one equal to one by p into Laplace transform of sine pi t. अब क्या करते हैं हम लोग, माइनस वन बाय पाई रहने देते हैं, Laplace transform of cos pi t भी रहने देते हैं, और वन का Laplace transform दिया हुआ है, वन का Laplace transform क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है देखिए, वन का Laplace transform one by p है, यहाँ पर मैं वन बाई पी पुट कर रहा हूँ, सिर्फ इसी का यूज करना है और किसी का यूज नहीं करना है। ऐसा नहीं कि कॉस पाई बाई टी का भी फॉर्मूला होता है तो उससे पुट कर लेना है, जो दिया हुआ है सिर्फ उसी का यूज करना है और उसी के हेल्प से निकालना है। यहाँ पर ये ज्यों का त्यों रहने देते हैं। अब मैं क्या करता हूँ, इसको उधर ले जाता हूँ, तो यहाँ पर ये बच रहा है minus one by pi Laplace transform of cos pi t equal to, ये जब उधर जाएगा तो minus one by pi into p या पी इंटू पाई कुछ भी लिखिए, और प्लस वन बाय पी, यहाँ पर one by p Laplace transform of sine pi t. इस माइनस पाई को भी उधर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो यहाँ से Laplace transform of cos pi t निकल जाएगा। ये क्या आएगा, माइनस पाई उधर मल्टीप्लाई होगा तो पाई पाई कैंसिल हो जाएगा, वन बाई पी हो जाएगा। यहाँ पर minus pi by p into Laplace transform of sine pi t, इसको नंबर हम लोग कर देते हैं टू, अभी तक भी हम लोग या थ्री कर देते हैं, टू तो हो चुका था, इसको हम लोग थ्री कर देते हैं। अभी भी हम लोग का जो निकालना था साइन पाई टी का Laplace transform नहीं निकला है। अब क्या करेंगे, मान लेते हैं let g of t equal to cos pi t, इसको हम लोग ये कॉस पाई टी का को जी ऑफ टी मान रहे हैं, इसका इंटीग्रल निकालते हैं zero to t g of capital T d t. इसका इंटीग्रल क्या होगा, zero to t g t का वैल्यू है कॉस पाई टी, और इसको यहाँ पर कैपिटल टी हो जाएगा और कैपिटल टी के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करना है। कॉस पाई टी का इंटीग्रल हो जाएगा वन बाय पाई और कॉस का साइन पाई टी।
यहाँ पर पाई टी कैपिटल टी और zero to t, one by pi जो कांस्टेंट है उसको बाहर कर दिया। अब टी अगर अपर लिमिट पुट करते हैं तो ये आ जाएगा one by pi sine pi t, और जीरो पुट करने से साइन जीरो का वैल्यू जीरो हो जाता है, इसको नंबर हम लोग कर देते हैं फोर। अब अगेन हम लोग वही Laplace transform of integral use करते हैं, तो Laplace transform ऑफ इंटीग्रल कौन सा फंक्शन का, जी ऑफ टी का, zero to t g of t, इस फंक्शन का हम लोग यहाँ एफ ऑफ टी का नहीं जी ऑफ टी का यूज कर रहे हैं, इक्वल टू यहाँ हो जाएगा one by p into Laplace transform of integral g of t. अब इसका इंटीग्रल का वैल्यू हम लोग को पता है, इसका इंटीग्रल का वैल्यू क्या निकाले हुए हैं, one by pi sine pi t, और यहाँ पर वन बाई पी रहने देते हैं, और g of t, g of t मतलब ये कॉस पाई टी हो जाएगा, यहाँ पर कॉस पाई टी पुट कर देते हैं, जी ऑफ टी इसी को सपोज किए हैं। यहाँ पर वन बाय पाई कांस्टेंट है बाहर कर देते हैं, Laplace transform of sine pi t equal to one by p, और इसका वैल्यू हम लोग निकाल के रखे हुए हैं, Laplace transform of cos pi t का वैल्यू आप देख रहे हैं क्या है, इसका वैल्यू है one by p minus pi by p into Laplace transform of sine pi t. अब देखिए यहाँ पर क्या मैं कर रहा हूँ, Laplace transform of sine pi t यहाँ पर भी है, Laplace transform of sine pi t यहाँ पर भी है, दोनों से मैं कॉमन ले लेता हूँ। Laplace transform of sine p pi t जो है वो मैं दोनों से कॉमन ले लेता हूँ, यहाँ पर बच रहा है वन बाय पाई और ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, और जब ये इधर आएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा, pi divided by p square हो जाएगा यहाँ पर, और यहाँ पर क्या बचेगा वन बाय पी स्क्वायर बच जाएगा ये मल्टीप्लाई करके। अब क्या करना है, यहाँ पर ये आप एल सी एम ले लीजिए, मैं देखिए यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, जरा समझिएगा ध्यान से कि ये पाई पी स्क्वायर यहाँ से कॉमन आ जाएगा, पाई इंटू पी स्क्वायर। अब पाई से डिवाइड करते हैं तो पी स्क्वायर यहाँ पर मल्टीप्लाई हो जाएगा, और पी स्क्वायर से डिवाइड करते हैं तो पाई इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, और Laplace transform of sine pi t equal to इधर है वन बाई पी स्क्वायर, ये और ये कैंसिल हो जाएगा, that is Laplace transform of sine pi t equal to क्या आ रहा है, ये पाई उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा divided by p square plus pi square आ गया, साइन पाई टी का Laplace transform निकल गया। लेकिन निकालना किसका है, देखिए यहाँ निकालना है one by five sine pi t का। तो नाउ अब आप कैसे निकालिएगा, Laplace transform of one by five sine pi t equal to one by five constant है, Laplace transform of sine pi t, sine pi t का वैल्यू है pi divided by p square plus pi square, तो ये आंसर हो जाएगा। इस तरीके से आप निकाल सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं।
अब हम लोग चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, इवेलुएट this Laplace transform. ये जो इंटीग्रल है इस इंटीग्रल का laplace transform को निकालना है। अब देखिए इसको निकालने के लिए क्या करते हैं, इसका सॉल्यूशन में सबसे पहले यहाँ पर आप देख रहे हैं इंटीग्रल का laplace transform निकालना है, तो हम लोग ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, zero to t f of capital T d d t capital T. अगर इसका laplace transform निकालना है तो इसका फॉर्मूला होता है one by p into Laplace transform of f of t. अब जरा ध्यान दीजिएगा यहाँ पर क्या है कि ये कैपिटल टी फंक्शन नहीं है बल्कि यहाँ पर x है, तो आप x रख दीजिए, कोई भी यहाँ पर वेरिएबल रख सकते हैं क्योंकि ये डेफिनेट इंटीग्रल है, डेफिनेट इंटीग्रल में कोई भी वेरिएबल हो सकता है। तो इस तरीके से अगर कोई भी x का फंक्शन है उसका इंटीग्रल का laplace transform निकालना है तो ये फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर भी एक फंक्शन है ना, कौन सा फंक्शन है, एफ ऑफ एक्स की जगह कौन सा फंक्शन है देख रहे हैं, e to the power minus x into cos x. अब इसी का इंटीग्रल का laplace transform निकालना है तो ये फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके लिए किसका laplace transform का जरूरत पड़ेगा, यहाँ पर एल किसका निकालना है, एफ ऑफ टी का। तो एफ ऑफ टी किसको मानेंगे, एफ ऑफ एक्स ये है तो एफ ऑफ टी हम लोग मान लेंगे e to the power minus t, यहाँ पर टी का फंक्शन बना देते हैं कॉस टी। अगर इसका laplace transform हम लोग निकाल लिए और इसका laplace transform निकाल लेने के बाद वन बाई पी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो इसका laplace transform निकल जाएगा। तो इसी फार्मूला का यूज करेंगे, integral of sorry Laplace transform of integral का यूज करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग को ये फंक्शन सपोज करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम लोग मान लेते हैं कि लेट एक फंक्शन अपने से हम लोग सपोज कर रहे हैं f of t equal to इसी को मान रहे हैं, सिर्फ यहाँ पर वेरिएबल जो है वो t रख रहे हैं, e to the power minus t into cos t. अब इसी का laplace transform निकाल लेते हैं, इसका laplace transform का जरूरत है तो इसको निकालने के लिए आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं या फिर पहले cos t का निकालिए। Since Laplace transform of cos t क्या होता है, cos t का याद होगा, Laplace transform of cos a t का होता है p divided by p square plus a square. तो यहाँ पर cos t का क्या हो जाएगा, p divided by a के जगह वन है तो p square plus one square हो जाएगा, जहाँ पर p greater than zero होता है। ये cos t का निकल गया। अब हम लोग शिफ्टिंग थ्योरम अप्लाई करते हैं, तो कौन सा shifting theorem, first shifting theorem, by first shifting theorem. तो फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम से हम लोग निकालते हैं। अब देखिए by first shifting theorem we have, याद कीजिए फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम में अगर किसी भी फंक्शन का laplace transform आपको पता है, एफ ऑफ टी का laplace transform पता है, मान लेते हैं कि ये कैपिटल एफ ऑफ पी है, तो इसमें अगर e to the power a t से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो इसका laplace transform क्या हो जाता है, एफ पी माइनस ए।
ये फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम से एफ ऑफ टी का पता है, कैपिटल एफ ऑफ पी है, e to the power a t से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर वही फंक्शन रखेंगे, फंक्शन वही रखना है लेकिन p को रिप्लेस कर देना p minus ए, यहाँ t का जो कोएफिशिएंट है वो यहाँ पर लिखना है, p minus ए लिख देना है, p को रिप्लेस करके p minus ए कर देना है, तो इसका निकल जाएगा। तो यही थ्योरम अप्लाई करते हैं, ये फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम है। तो यहाँ पर हम लोग cos t का तो पता है, निकालना चाह रहे हैं e to the power minus t cos t का। देखिए यहाँ पर हम लोग इसमें cos t में e to the power minus t से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ पर p को रिप्लेस करेंगे और p को हटा करके क्या लिखना पड़ेगा, p minus, यहाँ पर t का कोएफिशिएंट माइनस वन है, ध्यान दीजिएगा t का जो कोएफिशिएंट है माइनस वन है, तो p को रिप्लेस करेंगे p minus minus one से, मतलब p plus one कह सकते हैं। तो यहाँ जो जो फंक्शन है बिल्कुल सेम फंक्शन रखेंगे, सिर्फ p को रिप्लेस कर देंगे और उसके बदले p plus one डाल देंगे जहाँ जहाँ p है। तो आपका यहाँ पर p था, इसके बदले भी p plus one, यहाँ पर भी p था, इसके भी बदले p plus one हो जाएगा। अब ये आप थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लीजिए, p plus one रहने देते हैं, होल स्क्वायर में एक्सपेंड करते हैं तो p square plus two p और प्लस वन का whole square one plus one यहाँ पर हो जाएगा टू। और ये क्या माने हुए हैं, इसी को ना एफ ऑफ टी माने हुए हैं, तो that is Laplace transform of f of t, ये जो है वो एफ ऑफ टी हो गया। इसका laplace transform हम लोग निकाल के रख लिए, p plus one divided by p square plus two p plus two, इसको नंबर कर देते हैं हम लोग फर्स्ट। अब हम लोग क्या करते हैं, by Laplace transform of integral we have, Laplace transform of integral we have, इससे हम लोग जानते हैं, देखिए मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, फॉर्मूला होता है Laplace transform of zero to t e to, sorry यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ एफ ऑफ कैपिटल टी, मैं नहीं लिख रहा हूँ, एक्स लिख रहा हूँ, यहाँ पर कोई भी वेरिएबल यूज कर सकते हैं, डेफिनेट इंटीग्रल है। तो इसका laplace transform होता है one by p into Laplace transform of f of t. चलिए एफ ऑफ एक्स का वैल्यू पुट कर देते हैं, तो Laplace transform of zero to t f of x का वैल्यू क्या होगा, एफ ऑफ टी का वैल्यू तो हम लोग को पता है जो सपोज किए पहले से e to the power minus t into cos t. देखिए एफ ऑफ टी तो यही है ना, तो यहाँ पर अब हम लोग क्या करते हैं, एक्स पुट कर देते हैं। एफ ऑफ एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, e to the power minus x into cos x, और यहाँ पर डी एक्स रहने दीजिए। इसका laplace transform क्या होगा, वन बाई पी और एफ ऑफ टी का laplace transform, तो इसका laplace transform सॉरी यहाँ इक्वल टू है, equal to one by p और एफ ऑफ टी का laplace transform अभी निकाल करके रखे हुए हैं p plus one divided by p square plus two p plus two. देखिए एफ ऑफ टी का laplace transform यही निकला हुआ है, तो ये वैल्यू हम लोग पुट कर दे रहे हैं। तो ये अब देखिए इसका इंटीग्रल का laplace transform क्या आ गया, p plus one divided by p into p square plus two p plus two, यही आंसर हो जाएगा।
तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को आसानी से बना सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अब चलिए हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कि find the Laplace transform of function t into cos a t. यहाँ सिर्फ cos A T नहीं बल्कि t यहाँ पर मल्टीप्लाई में है। तो अब इसका laplace transform निकालना, इसको मैं बता रहा हूँ laplace transform of derivative से। चलिए देखिए कैसे हम लोग इसको बनाते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग सॉल्यूशन में लिखते हैं कि let f of T, ये जो फंक्शन दिया हुआ है उसको f of T मान लेते हैं, t into cos a t को। अब उसके बाद इसको डिफ्रेंशिएट कीजिए, therefore f dash t, first order derivative निकालते हैं, एक बार डिफ्रेंशिएट करते हैं u into we में, पहले v into differential coefficient of u, इसका डेरिवेटिव हो जाएगा वन प्लस u, u मतलब t रहने देते हैं, और cos A T को डिफ्रेंशिएट करते हैं तो minus a sine a t हो जाएगा। अब देखिए ये क्या आ रहा है, यहाँ पर तो cos A T रहने देते हैं और यहाँ नेगेटिव हो जाएगा, माइनस ए को पहले लिखते हैं और फिर बाद में लिखते हैं t sign A T. ये क्या निकल गया, एफ डैश टी निकल गया। इसको एक बार और डिफ्रेंशिएट कीजिए, अगेन फिर से अगर डिफ्रेंशिएट करें एफ डबल डैश टी, क्यों दो बार डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं मैं बताऊंगा आगे। तो दो बार डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, एक बार और कर रहे हैं तो cos A T का हो जाएगा minus a into sine a t, और यहाँ पर माइनस ए कांस्टेंट है, इसको u into we में अगर आप डिफ्रेंशिएट करते हैं तो पहले v मतलब साइन ए टी और differential coefficient of t one हो जाएगा प्लस u और साइन ए टी का हो जाएगा a into cos a t. अब देख लीजिए ये क्या आ रहा है, इसको हम लोग थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। That is f double dash t equal to आ रहा है minus a sine a t, और ये अंदर मल्टीप्लाई करते हैं minus a sine a t, और यहाँ पर मल्टीप्लाई करते हैं तो minus a square t cos a t. अब यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, एफ डबल डैश टी का वैल्यू हो गया minus a sine a t minus a sine a t minus two times of a sine a t, और इसके बाद है minus a square t cos a t. इसको नंबर हम लोग वन कर देते हैं। अब देखिए by Laplace transform of derivative, by Laplace transform of derivative, derivative का जो laplace transform होता है उससे हम लोग जानते हैं फार्मूला we have, कौन सा फार्मूला जरा समझिए। ये Laplace transform of second order derivative का निकालना हो laplace transform तो इसका फार्मूला होता है, सेकेंड ऑर्डर का निकालना है तो यहाँ पर p square into Laplace transform of f of t, उसके बाद पी स्क्वायर के बाद इसका पावर एक कम हो जाता है पी, और यहाँ पर एफ ऑफ जीरो होता है। फिर यहाँ पर इसका एक और पावर कम होता है तो p to the power one था, p to the power zero उसको लिखना जरूरी नहीं है, और यहाँ पर हो जाता है एफ डैश जीरो। तो ये होता है सेकेंड ऑर्डर का डेरिवेटिव का laplace transform निकालने का फॉर्मूला।
इसी फार्मूला का यूज करते हैं हम लोग। Laplace transform of f double dash t का वैल्यू हम लोग को पता है minus two times of a sine a t और minus a square t cos a t. और इसके बाद हम लोग देखिए यहाँ पर राइट हैंड साइड में क्या होगा, राइट हैंड साइड में लिखते हैं p square into Laplace transform of f of t. F of t का वैल्यू तो हम लोग पहले से लिखे हुए हैं t into cos a t है, तो यहाँ पर इसका value t into cos a t और उसके बाद minus p f of zero. F of zero क्या होगा, जीरो पुट करेंगे तो टी के जगह जीरो पुट करेंगे तो ये पूरा जीरो हो जाएगा, तो एफ ऑफ जीरो का वैल्यू जीरो हो जाएगा। और एफ डैश जीरो, तो एफ डैश जीरो यहाँ से निकल जाएगा, टी के जगह जीरो पुट करेंगे तो एफ डैश जीरो का value cos zero, cos zero का वैल्यू वन होता है और यहाँ पर टी के जगह जीरो पुट करेंगे तो जीरो हो जाएगा, तो इसका वैल्यू आ रहा है एफ डैश जीरो का वैल्यू वन आ रहा है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। ये माइनस टू ए कांस्टेंट है, इस कांस्टेंट को हम लोग बाहर कर देते हैं और laplace transform इसमें लगाते हैं, तो minus two a into Laplace transform of sine a t और उसके बाद फिर माइनस ए स्क्वायर को बाहर करते हैं, Laplace transform of t cos a t. Linearity property से कांस्टेंट को हम लोग बाहर कर दे रहे हैं और पी स्क्वायर रहने देते हैं, Laplace transform of t cos t cos a t है और फिर है माइनस वन। सेम चीज़ को मैं एक बार यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, उसके बाद मुझे समझाने में आसानी होगी। Minus two a Laplace transform of sine a t minus a square Laplace transform of t cos a t और फिर है equal to p square into Laplace transform of t cos a t और उसके बाद है माइनस वन। सेम चीज़ को मैं यहाँ पर रिपीट किया हूँ। अब देखिए टी कॉस ए टी का laplace transform यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, दो जगह है। इसको हम लोग उधर ले जाते हैं, वन को इधर ले आते हैं, तो वन इधर आकर के पॉजिटिव हो जाएगा, that is one इधर आकर के positive minus two times of a into Laplace transform of sine a t और इसको जब उधर ले जाएंगे तो ये तो दोनों में है, यहाँ पर ये आप देख रहे हैं और ये देख रहे हैं, ये दोनों में है, तो दोनों से हम लोग कॉमन ले लेते हैं। क्या कॉमन आएगा, Laplace transform of t into cos a t, ये कॉमन आ गया। ये उधर जाएगा तो पी स्क्वायर तो पहले से है यहाँ, ये उधर जाएगा तो प्लस ए स्क्वायर आ जाएगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी को हम लोग पहले लिख जाते हैं p square plus a square into Laplace transform of t cos a t और इधर देखिए यहाँ पर वन माइनस टू ए रहने देते हैं और साइन ए टी का laplace transform का फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। तो साइन ए टी का laplace transform का क्या फॉर्मूला होता है, इसका होता है a divided by p square plus a square, ये फॉर्मूला हम लोग लिख गए।
अब ये यहाँ पर p square plus a square रहने देते हैं, Laplace transform of t into cos a t ये भी रहने देते हैं। यहाँ पर आप p square plus a square L C M ले लीजिए, ये हो जाएगा p square plus a square और यहाँ पर माइनस टू ए स्क्वायर, ये इधर डिवाइड कर देते हैं। तो Laplace transform of t cos a t equal to आ रहा है p square minus a square, और ये जब इधर डिवाइड होगा तो p square plus a square का होल स्क्वायर, तो ये आंसर निकल गया, t into cos a t का laplace transform निकल गया। तो इस तरीके से आप इंटीग्रल का या फिर डिफरेंट डेरिवेटिव का laplace transform वाला जो फॉर्मूला होता है उसका यूज करके कुछ सवाल बना सकते हैं। मैं दोनों थ्योरम प्रीवियस वीडियो में प्रूफ करके बताया हूँ, साथ में उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पहले भी मैं बता चुका हूँ। ये कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन बचा हुआ था मैं आज बता दिया हूँ। अब फिर नेक्स्ट क्लास में आगे मैं बताऊँगा नेक्स्ट वीडियो में। तो इस वीडियो में बस यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.